हाय गाइस, दोस्तों अगर आप एक पेरेंट हैं या फिर गार्जियन हैं तो क्या आपको लगता है कि यूट्यूब जो प्लेटफॉर्म है आपके बच्चे के लिए सेफ है? बिल्कुल डेफिनेटली not. दोस्तों ऐसा है कि बच्चों का दिमाग बहुत ही चंचल होता है, बहुत इनोसेंट होता है और प्रोबेबिलिटी होती है कि जब वो कुछ चीज़ें वॉच करते हो अकेले में, खास करके जैसे कुछ नॉलेजेबल चीज़ें या फिर एंटरटेनमेंट की चीज़ें, कार्टून वगैरह, तो उस बीच में कुछ ऐसे अनवांटेड चीज़ें आ जाती हैं जो कि उनके दिमाग पे अफेक्ट डालती हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर कुछ वायलेंट रिलेटेड चीज़ें, कुछ कंटेंट जो कि एडल्ट कंटेंट हो वो चीज़ें, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें गेम्स वगैरह हो जो कि बिल्कुल हैबिचुअल उनको बना दे, नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं इन चीज़ों को। तो ऐसे सिचुएशन, देखिए मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि यूट्यूब बिल्कुल ख़राब है जो भी है, यूट्यूब डेफिनेटली एक प्लेटफॉर्म है जो कि कुछ प्रोज और कुछ कॉन्स उसके होते हैं। यूट्यूब ने अपने एंड से ये बनाया है कि 18 साल से कम लोग जो है इसे यूज़ ना करें या फिर देखें नहीं उसके टर्म्स पॉलिसी में, और अगर बच्चों पेरेंट के सुपरविज़न में देख रहे हैं तो वो 13 साल के आसपास हों तब इसे देखें। लेकिन फिर भी लाख कुछ भी हो, यहाँ पे जो नेगेटिव चीज़ें हैं वो बढ़ के सामने आ ही जाती हैं। तो सेफ सवाल है कि कैसे बनाया जाए यूट्यूब को। दोस्तों तीन तरीके आपको हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं, वो तीनों तरीके इस्तेमाल करना होगा आपको। पहला कि सबसे पहले आप पेरेंट के सुपरविजन में आप अपने बच्चों के साथ यूट्यूब पे कंटेंट देखिए, इसमें आपको सेफ्टी है काफ़ी क्योंकि पेरेंट आपको मिसगाइड नहीं होने देंगे। दूसरी चीज़, यूट्यूब पे एक सेफ्टी सेटिंग होता है, उस सेटिंग को ऑन कर लीजिए और सेफ मोड में इस यूट्यूब को देखिए, ऐसे कंटेंट नहीं आएंगे। फिर भी बहुत प्रॉबिलिटी होती है कि कुछ चीज़ें आ जाती हैं। अब इस चीज़ के लिए आपको एक बहुत बढ़िया हम उपाय बता रहे हैं जो कि आता है फेमी सेफ की तरफ से। आप फेमी सेफ एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि आप अपने स्मार्टफोन में और बच्चों के स्मार्टफोन में इंस्टॉल कर लीजिए और आपके YouTube के ऊपर या फिर कोई भी इंटरनेट से रिलेटेड कंटेंट है जो कि बच्चों के दिलो दिमाग पे असर करे और बुरा उनको न बनने दे, तो उस चीज़ के लिए फेमी सेफ बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। चलिए इस वीडियो में आपको हम डेमोन्स्ट्रेट करते हैं किस तरीके से फेमी सेफ इस्तेमाल करके आप अपने बच्चों की सेफ्टी इंश्योर कर सकते हैं। डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मेरे पास दो स्मार्टफोन है, एक ये और एक ये। ये पेरेंट वाला होगा। प्ले स्टोर में जाके इसमें हम लोग फेमी सेफ का parental control app जो है इंस्टॉल कर लेंगे और साथ ही साथ जो है ये देखिए मैंने क्लिक कर दिया इंस्टॉलेशन पे, और जो चाइल्ड आपके किड वाला जो फ़ोन है उसमें भी इसे आपको इंस्टॉल करना होगा, सेम parental control app जो कि फेमी सेफ की तरफ से आता है। इंस्टॉल हो चुका है, हम ओपन करेंगे इसे और पेरेंट वाले में और चाइल्ड दोनों वाले में। अब यहाँ पे आपको साइन अप करना होगा और आपके ईमेल आईडी से लॉगिन करके आपको एज ए पेरेंट, जैसे मान लीजिए पेरेंट वाला है तो पेरेंट इसे हम सेलेक्ट करेंगे और क्लिक करेंगे पेरेंट के ऊपर। ये डिवाइस हो गया पेरेंट के पास रहेगा।
ये कह रहा है प्रीमियम वर्जन में क्या है, फ्री वर्जन में क्या है। यहाँ फ़िलहाल रेट्स हैं और इसे स्किप कर देते हैं हम। अब ये डिवाइस रेडी है और पूछ रहा है कनेक्ट करने के लिए एक न्यू डिवाइस जो कि आपका किड का होगा। यहाँ पे उसी ईमेल आईडी से हम लॉगिन करेंगे और यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे किड। ये देखिए हमने किड सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे बच्चे का, किड का आपका नाम जो है डालना होगा, उनका नेम डालिए, एज डालिए, कितना एज करंटली है। यहाँ पे मैं 15 या 16, 15 जो है मैं डालता हूँ और उसे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपसे बहुत सारे कॉन्फ़िगरेशंस, एसेसिबिलिटी, परमिशंस को ऑन कराया जाएगा जो कि आप यहाँ देख सकते हैं आपके डिवाइस में, ताकि ये सॉफ्टवेयर जो है अच्छी तरीके से काम कर सके, हर फीचर को, हर ऑप्शन, एक्टिविटी को वो ट्रैक किया जा सके। तो फेमीसेफ जहाँ भी आपको मिल रहा है वहाँ परमिशंस में आपको अलाउ करना होगा, एक्सेस देना होगा उसे। और एक बार ये सारी चीज़ें हो जाएंगी तो आपको इसे अलाउ करने के बाद एनेबल करना होगा और एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से एक्टिवेट कर लीजिए और ये रेडी हो जाएगा। सारे परमिशंस ग्रांट कर दीजिए। यहाँ पे ये देखिए लोकेशन के बारे में पूछ रहा है, कॉन्टैक्ट्स के बारे में और सभी चीज़ के बारे में। एक बार ये सब कुछ हो जाए तो ये बिल्कुल तैयार हो गया, दिस इज़ रेडी. अब हम अपने बच्चे को ये फ़ोन दे देंगे, बोलेंगे कुछ भी कर, और ये पेरेंट वाले में एक पिन सेफ्टी के लिए क्रिएट कर लेंगे। पिन क्रिएट हो गया, अब रेडी हो गया ट्रैकिंग के लिए। ये देखिए लोकेशन हमारे बच्चे का फ़ोन का बता रहा है यहाँ पे। इसके बाद फीचर्स में जाएंगे, बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। एक्टिविटी रिपोर्ट पहला है जिसमें कि आपको आपके बच्चे ने किस किस ऐप्स का क्या क्या इस्तेमाल किया है रिसेंट टाइम में, वो सारा डिटेल्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद ब्राउज़र हिस्ट्री है जो कि प्रो वर्जन में आता है, और स्क्रीन टाइम बहुत ही अल्टीमेट फीचर है जिसमें कि आप अपने किसी भी ऐप, खास करके यूट्यूब के बारे में बता रहा हूँ यहाँ पे, आप यहाँ पे एडवांस रूल्स में जाइए और ब्लॉकेज ऑन कर दीजिए। और आप जब भी रिस्ट्रिक्शन जो डालना चाहते हैं कि किस टाइम में वो इस्तेमाल करें, जैसे मान लीजिए दो बजे से लेके चार बजे के बीच तक इस्तेमाल करना चाहते हैं या तीन बजे तक, जब भी मैं चार बजे तक इस्तेमाल करना चाहता हूँ, पर्टिकुलर डेज़ किस किस डेज़ में आप इस्तेमाल करना चाहते हैं इस रिस्ट्रिक्शन को, वो सेलेक्ट करके आप इसे सेव कर दीजिए और ये ब्लॉकिंग ऑन हो जाएगा। अब आपका बच्चा वो चीज़ें, वो ऐप जो है उस समय नहीं देख पाएगा। इसके अलावा और भी चीज़ें हैं जैसे वेब फिल्टर, यहाँ पे देखिए, इसका इस्तेमाल करके आप बहुत ही अच्छा काम कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए देखिए, यहाँ पे बहुत से कैटेगरी है, बहुत सारी चीज़ें जैसे violent, adult, inappropriate drug, weapons, crime, death, ये सब जो कीवर्ड्स हैं जिससे बच्चों पे इफेक्ट पड़ता है, गैम्बलिंग वगैरह, टबैको हो गया, इलीगल कंटेंट, ये सारी चीज़। इसके अलावा बहुत से सब कैटेगरी है, वहाँ से भी आप एनेबल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए सोशल अफेयर्स को आप नहीं चाहते हैं, उसे आप ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। तो इसके अलावा आप एक्सपेक्टेशंस में जाइए, वहाँ से आप ऐड कर सकते हैं कि आप इन इन चीज़ों को भी अलाउ करना चाहते हैं, इन वेबसाइट्स को आप चाहते हैं कि अलाउ हो या नहीं, वो सारी चीज़ें यहाँ से कर सकते हैं वेब फिल्टर के अंदर से। बस अब इसके बाद अगला फीचर जो यहाँ पे यूट्यूब ऐप कंट्रोल। देखिए आपको यहाँ हिस्ट्री मिल जाएगी आपके बच्चे ने किन चैनल्स को विजिट किया है, किन वीडियोस को वॉच किया है।
अब आप उसके आगे आप चाहें तो ब्लॉक कर सकते हैं चैनल को या फिर वीडियो को। हमने यहाँ चैनल को ब्लॉक कर दिया, अब वो एक्सेस नहीं कर पाएगा उस चैनल को। अब सिमिलरली आप चाहते हैं वीडियो को ब्लॉक करना तो यहाँ से आप वीडियो को भी ब्लॉक कर सकते हैं। ये देखिए हमने वीडियो को ब्लॉक कर दिया। अब यहाँ पे पोटेंशियल इशूज़ जो भी आएंगे वो रिकॉर्डेड हो जाएंगे। और अब आगे का फीचर आपको तो सेफ सर्च, हाँ ये एक बहुत बढ़िया फीचर है बच्चों के लिए, चाहे कोई भी चीज़ें आपने सर्च हिस्ट्री किया हो वो सारा चीज़ दिखाता है। देखिए ये चीज़ें, अब आप चाहते हैं इससे कि इन कीवर्ड्स को, वर्ड्स को जो डालें वो सर्च ना हो, तो वो यहाँ पे आप डाल के आप उसे लॉक कर दीजिए। जैसे देखिए ये सारी चीज़ें हैं, पहला डाला जो लॉक किया हुआ है हम इसे रिमूव कर सकते हैं। देखिए डिलीट कर देते हैं तो ये सर्च में आने लगेगा। वैसे ही कुछ नया ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। मान लीजिए हमें ऐड करना है कुछ जस्ट लाइक कि अगर आप चाहते हैं इसमें कि आप ऐड कर देते हैं कि हेट स्पीच के बारे में कोई चीज़ें ना सुने, तो वो यहाँ पे ऐड करके सेव कर दीजिए। अब हेट स्पीच जो है नहीं वो सर्च में आएगा। यहाँ पे एक्सप्लिट कंटेंट डिटेक्शन ऑन कर सकते हैं आप। ये बहुत बढ़िया फीचर है, चाहे किसी तरह का टेक्स्ट मैसेज हो, चाहे कोई भी सस्पिशियस वर्ड हो, वो सारी चीज़ों को यहाँ पे आपको जो है ब्लॉक कर दिया जाता है। ये देखिए जैसे S M S, WhatsApp messages या फिर फेसबुक मैसेजेस, किसी तरह का मैसेज हो, चाहे यूट्यूब के थ्रू, इंस्टा के थ्रू, कोई भी सोशल मीडिया, कोई भी ऐप के थ्रू अगर कोई ऐसे वर्ड्स जो डिटेक्ट करता है उसे ब्लॉक कर देता है, अल्टीमेटली तुरंत इसे ब्लॉक करता है। कोई इमेजेस आते हैं उसे भी ब्लॉक करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं प्रीमियम वर्जन, तो यहाँ से आप इसे परचेस कर सकते हैं। बहुत अच्छे फीचर्स हैं जो कि फ्री में आपको नहीं मिलते हैं।
तो गाइस हम आशा करते हैं कि अब आप अपने बच्चे को बिल्कुल सुरक्षित तरीके से यूट्यूब जो है वॉच करा सकते हैं, चाहे स्मार्टफोन पे, चाहे टैबलेट पे, चाहे कंप्यूटर पे, कभी भी आप घर पे हो या ना हो, फेमी सेफ से आप फुल्ली कंट्रोल कर सकते हैं कि वो बच्चे जो है हमारे बिगड़े नहीं और कोई उसे ख़राब ना कर सके। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ पे क्लिक करके इसे डाउनलोड करके अपने फ़ोन में ट्राई कर सकते हैं। अच्छा है तो परचेज कर सकते हैं। वीडियो में बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो से प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल। Thanks for watching guys, bye bye.